मेरे प्रिय बच्चों, आप लोगों की सफलता ही मेरा उद्देश्य है और हमारा मिशन यही है कि आप परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर प्राप्त करें, ठीक है ना। तो इसके पहले हालांकि आप कक्षा 9th के विद्यार्थी हैं और पुराना जो भी आपका पैटर्न रहा है पूरा का पूरा वीडियो अपलोड है, आप उसको देख भी चुके होंगे। लेकिन अब जो नया पैटर्न यह 2023 से जो चेंज हुआ है, जिसमें ओ एम आर सीट भी आप लोगों को भरना है और सिलेबस में भी बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं, विशेष करके अभ्यास प्रश्नों में। तो अब इस नए परिवर्तन के अनुसार, यानी कि जिस तरह से 2023-24 का जो एग्ज़ाम है या जो परीक्षा का पैटर्न है, उसके आधार पर मैं दोबारा वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और संपूर्ण कोर्स मैं अपलोड करूँगा और उसका प्लेलिस्ट भी बना करके दे दूँगा और टेलीग्राम चैनल पर भी ये सारा का सारा अपलोड रहेगा। यानी आप हर एक एंगल से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि आप इस चैनल पर या GYANKOSH Education पर काफ़ी भरोसा किए हुए हैं, तो आपके भरोसा को हम टूटने नहीं देंगे। तो इसके पहले मंत्र नामक जो पाठ है उसको अपलोड किया जा चुका है और आज मंत्र नहीं सॉरी बात बात नामक जो चैप्टर है उसको अपलोड किया जा चुका है। आज हम लोग मंत्र के अभ्यास प्रश्नों पर डिटेल चर्चा करेंगे और सारे प्रश्नों को मैं बिल्कुल पीडीएफ बना करके तैयार कर चुका हूं और केवल आपको इसका उत्तर बैठ करके लिखना है या फिर आपको पढ़ते रहना है, ठीक है ना। चलिए शुरू हम लोग करते हैं। ये मंत्र नामक चैप्टर है, मुंशी प्रेमचंद जी इसके लेखक हैं और आप जानते हैं कि यह राजीव प्रकाशन से, राजीव प्रकाशन का है। ये राजीव प्रकाशन का जो अभ्यास प्रश्न है यह उसी पर आधारित है। तो मैं पूरा गद्यांश नहीं पढ़ूंगा क्योंकि पूरा गद्यांश पढ़ने में समय ज़्यादा लगेगा, इसलिए जो है कि जो मेन चीज़ है, जो अभ्यास प्रश्न जो है आपका जो अंडरलाइन किया हुआ है उसी को हम पढ़ेंगे। जिसे अंडरलाइन किया हुआ चीज़ क्या है, संसार में ऐसे मनुष्य होते हैं, यहाँ से देखिए, संसार में ऐसे मनुष्य होते हैं जो अपने आमोद प्रमोद के आगे किसी की जान की परवाह नहीं करते। शायद इसी का शायद इसका उसे अब तक विश्वास नहीं हुआ था, ठीक है ना, आ, न आता था। सभ्य समाज इतना निर्मम, इतना कठोर, ऐसा मर्मभेदी अनुभव अब तक न हुआ था। तो ये जो रेखांकित अंश है, इसी के बारे में हम लोगों को जानना है, क्योंकि आपका जो पहला प्रश्न होगा, पहला प्रश्न आपका है ये कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो देखिए क्या लिखना आपको, सिर्फ पाठ का नाम, मंत्र और लेखक का नाम मुंशी प्रेमचंद, आपको इतना ही लिखना है, ठीक है ना। अब इसके बाद से जब रेखांकित अंश की बात जहाँ तक है, तो रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करना है, देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। बिल्कुल इसका मैं पीडीएफ बना दिया हूँ ताकि कहीं कोई दिक्कत आपको ना हो। देखिए जब भगत अपने, यहाँ से देखिए, जब भगत अपने बीमार बेटे को लेकर डॉक्टर चड्ढा के पास जाता है, उस समय डॉक्टर चड्ढा के गोल्फ खेलने का समय हो चुका था। डॉक्टर चड्ढा उसके बीमार बेटे को देखे बिना ही गोल्फ खेलने के लिए निकल पड़े। तब भगत ने सोचा कि संसार में ऐसे भी मनुष्य होते हैं जो अपने मनोरंजन के आगे किसी की जान की परवाह नहीं करते। इस बात का उसे अब भी विश्वास नहीं हो रहा था। उसे आज पहली बार अनुभव हुआ कि सभ्य कहे जाने वाला समाज इतना निर्मम और इतना कठोर होता है। ये आपका जो है क्या है, रेखांकित अंश का व्याख्या। आप इसको बड़े आराम से अपने कॉपी में नोट बना सकते हैं। जो आपका तीसरा प्रश्न है, कठोर, सभ्य, शांत का विलोम लिखना है। तो देखिए अब इसका क्या है, कठोर का विलोम होता है कोमल, आप सब जानते हैं। सभ्य का विलोम होता है असभ्य, आप सब जानते हैं। शांत का क्या होता है, अशांत, आप सब जानते हैं। तो इस तरह से आपका ये क का जो गद्यांश है, इससे जो तीन प्रश्न है ये कंप्लीट हुआ। अब आइए हम लोग ख देखते हैं। ख है कि चलिए हम पूरा गद्यांश ही पढ़ देते हैं ताकि आपके लिए थोड़ा सा सुविधा रहेगा। कि अरे मूर्ख, यह क्यों नहीं कहता जो कुछ न होना था वह हो चुका है, जो कुछ होना था वह कहाँ हुआ। माँ बाप ने बेटे का सेहरा कहाँ देखा, मृणालिनी का कामना तरु क्या पल्लव और पुष्प से रंजित हो उठा। मन के वह स्वर्ण स्वप्न जिनसे जीवन आनंद का स्रोत बना हुआ था, क्या पूरे हो गए। जीवन के नृत्यमय तारिका मंडित सागर में आमोद प्रमोद की बहार लूटते हुए क्या उसकी नौका जलमग्न नहीं हो गई। जो ना होना था वह हो गया। समझ में आ गया। तो आपका रेखांकित देखिए गद्यांश तो आप देखिए अब उसमें कुछ कहना नहीं है, पहला पाठ आपका वही रहेगा। प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए, तो पाठ का नाम मंत्र, लेखक का नाम मुंशी प्रेमचंद, इसमें अब कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। अब हम लोग सीधे बढ़ते हैं आगे कहाँ कि रेखांकित अंश की व्याख्या की तरफ। तो देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या हम कैसे करते हैं। कैलाश को सर्प डसने के बाद किसी शुभचिंतक ने जब डॉक्टर चड्ढा से यह कहा कि जो होना था सो हो चुका, तो डॉक्टर चड्ढा यानी डॉक्टर साहब उससे कहे, क्या कहे? अरे मूर्ख, जो होना था वह कहाँ हुआ? क्या मृणालिनी जिसके साथ कैलाश का विवाह होना था, क्या उसके जीवन के सारे सपने, सारी संकल्पनाएं पूरी हो गई? उसके जीवन की कामना रूपी वृक्ष पुष्पित और पल्लवित हो गए? उसके सुनहरे सपने जो उसके जीवन के आनंद का स्रोत बना हुआ था, क्या वह पूरा हो गया? क्या उसके जीवन के तारिका मंडित सागर में आमोद प्रमोद की बहार लूटते हुए उसकी नौका जल में डूब नहीं गई? इसलिए जो न होना था वह हो गया। क्लियर हो गया? इसलिए जो न होना था वह हो गया। ये उसके रेखांकित अंश की व्याख्या आप ऐसे कर देंगे। अब जो है कि आपका तीसरा प्रश्न है, नौका जलमग्न होना का क्या अर्थ है? तो नौका जलमग्न होने का अर्थ यह है कि जीवन के सारे सपने समाप्त हो जाना। क्लियर हो गया? तो ख भी आपका कंप्लीट हो गया। अब आइए हम देखते हैं ग। ग देखते हैं, ग क्या कह रहा है। वही हरा भरा मैदान था, वही सुनहरी चांदनी एक निशब्द संगीत की भांति प्रकृति पर छाई हुई थी, वही मित्र समाज था, वही मनोरंजन के सामान थे, मगर जहाँ हास्य की ध्वनि थी वहाँ अब करुण क्रंदन और अश्रु प्रवाह था। तो आपका गद्यांश का संदर्भ तो वही रहेगा, पाठ का नाम मंत्र, लेखक का नाम मुंशी प्रेमचंद। अब आइए हम लोग रेखांकित अंश की तरफ चलते हैं। तो आपका रेखांकित अंश जो है वह क्या कह रहा है? रेखांकित अंश ऐसे लिखेंगे कि लेखक का कहना है कि कैलाश के जन्म दिवस के अवसर पर डॉक्टर चड्ढा के घर का लान हरा भरा था, वहाँ खुशी और आनंद का माहौल था, वही मित्र समाज था, वही मनोरंजन के सामान थे, किंतु कैलाश को जब सर्प ने डस लिया तब वही वातावरण दुख के सागर में डूब गया। सभी लोगों के आंखों में आंसू थे, आवाज़ में करुणा था। ठीक है ना, ये ऐसे उसका व्याख्या लिख लेंगे। क्लियर हुआ? उसके बाद यहाँ एक प्रश्न और है तीसरा, प्रकृति पर क्या छाई हुई थी? तो प्रकृति पर सुनहरी चांदनी निशब्द संगीत की भांति छाई हुई थी, ये उसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो गया बच्चों? चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो और ये लग रहा है कि नहीं ये आपके लिए काफ़ी उपयोगी लग रहा है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि नए हैं तो। अगर पुराने हैं तो कोई बात नहीं, पुराने हैं तो आप सब्सक्राइब किए होंगे। और जो प्लेलिस्ट में आप पुराना वीडियो देखे हैं उसकी अपेक्षा इस वीडियो में काफ़ी परिवर्तन मैं किया हूँ, क्योंकि वहाँ मैं टूल्स से खुद लिख रहा हूँ और यहाँ मैं सीधे सीधे टाइप कर दिया हूँ, तो आपके लिए काफ़ी आसान हो गया है। चलिए, इसलिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को और लाइक भी कर लीजिए। अगला पैराग्राफ है घ। वह एक जड़ी कैलाश को सूंघा देता। इस तरह न जाने कितने घड़े उसके सिर पर डाले गए और न जाने कितनी बार भगत ने मंत्र फूंका। आखिर जब उषा ने अपनी लाल लाल आंखें खोली तो कैलाश की भी लाल लाल आंखें खुल गई। एक क्षण में उसने अंगड़ाई ली और पानी पीने के लिए मांगा। डॉक्टर चड्ढा ने दौड़कर नारायणी को गले लगा लिया और नारायणी दौड़कर भगत के पैरों पर गिर पड़ी। मृणालिनी कैलाश के सामने आंखों में आंसू भरे पूछने लगी, अब तबीयत कैसी है? तो अब देखिए आपका जो ये रेखांकित अंश है, पाठ का नाम तो फिर अब वही मैं कहूँगा कि अब इसमें कुछ कहना नहीं, पाठ का नाम और लेखक का नाम वही रहेगा, पहला प्रश्न सब सेम वही रहेगा। अब आपका जो दूसरा प्रश्न बनता है रेखांकित अंश की व्याख्या, तो रेखांकित अंश की क्या है देखिए, आखिर जब उषा ने अपनी लाल लाल आंखें खोली, यहाँ से लेकर के नारायणी को गले लगा लिया, तो इसका व्याख्या कैसे करेंगे अब आप देख लीजिए। व्याख्या इसको करेंगे ऐसे कि जब कैलाश को जिलाने के लिए, मतलब कैलाश को जब सर्प ने डस लिया था तो कैलाश को जिलाने के लिए भगत जब मंत्र पढ़ने लगा तो भोर होने के पूर्व, भोर, भोर होने के समय पूर्व दिशा में जब लालिमा छाने लगी, उसी समय कैलाश की भी क्या लाल लाल आंखें क्या हो गई, खुल गई। कैलाश की भी लाल लाल आंखें क्या हो गई, खुल गई। ठीक है, तो और एक क्षण के लिए उसने पीने के लिए क्या मांगा, पानी मांगा। यह दृश्य देखकर डॉक्टर चड्ढा, यह दृश्य देखकर डॉक्टर चड्ढा अपनी पत्नी को दौड़कर गले से लगा लिए। यही इसका रेखांकित अंश का व्याख्या होगा। ठीक है ना। इसके बाद जो तीसरा प्रश्न दिया है कि पानी के चार पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो पानी के जो चार पर्यायवाची शब्द हैं, एक आप लिख सकते हैं अम्ब, एक लिख सकते हैं नीर, एक लिख सकते हैं तोय, एक लिख सकते हैं जल। ये चार है, इसके अलावा और भी है तो, लेकिन चार ही पूछ रहा तो चलिए कोई बात नहीं, आप चार, चार के चक्कर में रहिए, ठीक है ना। अच्छा, अब आइए हम लोग अगला देखते हैं। चड्ढा कहता है कि रात को मैं पहचान, पहचाना नहीं, पर जरा साफ हो जाने पर पहचान गया। एक बार एक मरीज लेकर आया था, मुझे याद आता है कि मैं खेलने जा रहा था और मरीज को देखने से इनकार कर दिया। आज उस दिन की बात याद करके मुझे जितनी ग्लानि हो रही है उसे प्रकट नहीं कर सकता। मैं उसे खोज निकालूंगा और पैरों पर गिरकर अपना अपराध क्षमा कराऊंगा। वह कुछ लेगा नहीं, यह जानता हूँ। उसका जन्म यश की वर्षा के लिए ही हुआ है। उसकी सज्जनता ने मुझे ऐसा आदर्श दिखा दिया जो अब से जीवन पर्यंत मेरे सामने रहेगा। ठीक है ना। तो ये अब रेखांकित अंश क्या है, मैं उसे खोज निकालूंगा और उसे पैरों पर यहाँ से लेकर के जीवन पर्यंत मेरे सामने रहेगा। तो गद्यांश का जो अर्थ है वह आपका वही है। और देखिए यहाँ एक चीज़ छूट गया है, मैं यहाँ पीडीएफ नहीं बना पाया हूँ, लेकिन चलिए मैं मौखिक बता दे रहा हूँ कि मौखिक क्या इसको कैसे लिखेंगे। तो देखिए गद्यांश तो हो जाएगा पाठ का नाम मुंशी, पाठ का नाम हो जाएगा मंत्र और उसके लेखक का नाम हो जाएगा मुंशी प्रेमचंद। अब रेखांकित अंश क्या होगा कि अब मैं अगर मौखिक बताऊं शायद आप लिख भी सकते हैं, ऐसे लिखेंगे, डॉक्टर चड्ढा के पुत्र को यानी कैलाश को जब भगत ने अपने मंत्र के द्वारा जिला दिया, उसके बाद से भगत वहाँ से चला गया और भगत को जाते हुए किसी ने देखा नहीं। तो डॉक्टर चड्ढा ने कहा कि जब भोर होने को हुआ, पहले तो मैं नहीं पहचान पाया, लेकिन जब भोर होने को हुआ तो मैंने उसे पहचान लिया और मुझे याद पड़ रहा है कि एक बार वो अपने बीमार बच्चे को लेकर के आया था और मैं गोल्फ खेलने जा रहा था, उसे मैं देखा नहीं। लेकिन अब यहाँ से लिखेंगे कैसे, मैं उसे खोज निकालूंगा। मैंने डॉक्टर चड्ढा कहते हैं मैं उस भगत को या उस बुढ़े को मैं खोजूंगा और उसके पैरों पर गिरकर अपना अपराध क्षमा कराऊंगा। वह कुछ लेगा नहीं, यह मैं जानता हूँ, क्योंकि उसका जन्म यश की वर्षा करने के लिए ही हुआ है। यानी कि वह मैं कुछ भी दूंगा पुरस्कार के रूप में वह ग्रहण नहीं करेगा, बस उसका जन्म केवल लोगों का उपकार करने के लिए यानी यश की वर्षा करने के लिए ही हुआ है। उसकी सज्जनता ने मुझे आज एक ऐसा आदर्श दिखा दिया है कि अब मैं जीवन भर उसके आदर्श पर चलता रहूँगा। यही जो है रेखांकित अंश की व्याख्या होगी। तो आप मौखिक जैसे मैं बताया हूँ, आप चाहें तो इसको लिख लेंगे। और उसके बाद से समानार्थी शब्द की जहाँ तक बात है तो ग्लानि का मतलब क्या होता है, पश्चाताप करना। क्या करना, पश्चाताप करना या पछतावा, पश्चाताप, ठीक है ना।
और गरीब का मतलब तो आप जानते हैं निर्धन, ये समानार्थी क्या कह रहा है, गरीब का निर्धन। तो इस तरह से आप ये इसको कंप्लीट कर लेंगे। और यह इतना ही है, क ख ग घ अंग इतना ही है। अगर आप कहेंगे तो जीवन परिचय अपलोड कर दूंगा, लेकिन जीवन परिचय अपलोड करने की मुझे नहीं लग रहा है कि उसकी कोई आवश्यकता है। कारण ये है कि उसको तो आप पढ़ सकते हैं, तो अब वीडियो उस तरह से भी काफ़ी लंबा हो जाएगा, आपके लिए उबाऊ हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हुआ है कि लास्ट के प्रश्न का मैं पीडीएफ नहीं बनाया हूँ, लेकिन जब मैं अ, अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करूँगा तो बिल्कुल वह इसका उत्तर टाइपिंग करके मैं पीडीएफ बना दूंगा, ताकि आपको कोई असुविधा नहीं होगी। और टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर सीधे GYANKOSH Education लिखेंगे तो आपका, आपके सामने वो मेरा टेलीग्राम चैनल खुल कर आ जाएगा और वहाँ से आप इसको चाहे पढ़ सकते हैं, चाहे उसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, चाहे नोट्स बना सकते हैं। तो प्यारे बच्चों इतना ही, और कोई किसी प्रकार का कुछ कमेंट करना होगा तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर देंगे और आपके हर एक कमेंट का जवाब दिया जाएगा, ठीक है ना। अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।